आप सबी का स्वागत है आपकी अपनी सेफटडी फैमिली में आज के स्पेशल वीडियो के अंदर हम डिसकस करेंगे हिंदी का अती महत्पून टॉपिक संग्या और उसके पिरकार उससे पहले हम कुछ बेसिक चीजों के बारे में जानते हैं जो संग्या को समझने से पहले हमें जानना जरूरी है जैसे सब्द और पद में क्या अंतर होता है सब्द की बात करें तो हमने वनमाला के अंदर भी इसे डिसकस किया था कि भासा की वाक्य के अंदर प्रियोग नहीं किया जा रहा है और ये सुतंतर रूप से प्रियोग किया जा रहे हैं तो हम इने सब्द कहेंगे लेकिन यदि इनका प्रियोग वाक्य के अंदर किया जाएगा तो फिर हमें हम इने सब्द ने कहकर क्या कहेंगे पद कहेंगे ठीक है जो कि य माम है किताब है और पढ़ता है ये है तो सब्द ही लेकिन ये अब वाक्य के्थे अंदर प्रियोग हुए já तो अब इसे पद कहेंगे या फिर सब्द रूप कहेंगे सब्द रूप कों एक तरीक से और समझ सकते हैं वाक्य में प्रियुक्त होने की दरश्टी से एक ही सब्द के हमें अनेक सब्द रूप राप्त हो सकते हैं जैसे लड़का ठीक है तो लड़के में यदि मैंने ए प्रत्य लगा दिया तो लड़की बन जायागा ओपरत्य लगा दिया तो लड़को बन जायागा मतलब कि एक ही सब्द के बहुत सारे सब्द रूप हो सकते हैं मतलब कि पद हो सकते हैं जब हम उसे किस के अंदर प्रियोग करते हैं वाक्य के अंदर प्रियोग करते हैं और वैसे देखें जो हमें इस वीडियो के अंदर डिस्क्स करना है वो है हमारा प्रियोग के आदार पर सब्दों के भेद तो पहला होगा हमारा विकारी सब्द और एविकारी सब्द अब देखते हैं विकारी सब्द और एविकारी सब्द किसे कहते हैं तो बात करें विकारी सब्द की, तो वो सब्द जो link, वचन, कारक और काल के प्रभाब से परिवर्तित हो जाते हैं, उन्हें हम विकारी सब्द कहते हैं, जैसे हमने यहाँ पर एक example लिया है, लड़का, ठीक है, लड़के का यदि हम विकार करें, मतलब की, इसका हमने पहले link बद पर चेंज किया, तो पूर link से क्या कर दिया? इसंयरी link, तो लड़का का क्या बन जायागा? लड़की, इसका मतलब जैसे हमने इसका वचन वो link change किया, तुरंट इसमें परिवर्तन आ गया, ठीक है, इसके सब्द में परिवर्तन आ गया, यदि हम इसका अब constitutes by चेंज क पीच के चार जो हमारे पार्ट हैं वो आएंगे विकारी सब्द के अंदर जैसे कि हमारा पहला आ जायेगा संग्या मतलब की नाउन, सवनाम मतलब की प्रोनाउन, विशेशन मतलब की एडजेक्टिव, किरिया मतलब की वर्व, ये चार होंगे विकारी सब्द, अब बात करें हम एविकारी सब्द तो एविकारी सब्द जस्ट इसका reverse हो जाएगा जो सब्द लिंग, वचन, कारक और काल के प्रभाव से परिवर्तित नहीं होते हैं उन्हें एविकारी सब्द कहते हैं जैसे हमने यहाँ पे एक्जामपल लिया है लड़के अभी आये हैं इसका मतलब सारा sentence है हमने इसका जो जेंडर है मतलब की जो link है वो भी change करके देख लिया उसके बावजूद भी अभी पर कोई प्रवाव नहीं पड़ा इसका मतलब यह क्या है हमारे एविकारी भी हमारे mainly चार टाइप के होते हैं विकारी भी चार टा आई होप आपको विकारी सब्द और एविकारी सब्द किलियर हो गए होंगे ठीक है अब चलते हैं हम जो हमारा आज का topic है संग्या ठीक है तो संग्या को समझते हैं जैसे कि हम English के अंदर देखते हैं noun is the name of person place or thing ठीक है मतलब की यदि संग्या की बात करें तो किसी प्राणी व्यक्ति वस्तु अत्वा भाव के नाम के बोद को कराने वाले सब्दों की क्या कहेंगे हम संग्या कहेंगे जैसे एक example लेते हैं व्यक्ति वाचक संग्या तो व्यक्ति वाचक क्या है जब हमारा व्यक्ति वाचक संग्या में किसी विसेश व्यक्ति या इस्थान का बोद क यह सब क्या है यह सब भाव के अंदर हम डिस्क्स करेंगे थीक है तो हम देखते हैं भेद तो संग्याके मेंली जो भेद होते हैं वो दो भेद कौन-कौन से पहला हो जाति होंटार पर दूसरा होगा हमारा द्वृत पर हमारे मुख्यते और मूलते तो तीन बेद होते हैं एक तो व्यक्ति वाचक जाति वाचक और भावाचक लेकिन कुल पूछ लिया जाए आपसे तो कुल होते हैं पाँच समु वाचक और ध्रववाचक भी आजाएगा उसके अंदर और व्यत्पत्ति के अदार पर कभी- सब्द और योग रूड शब्द तो ये भी ठीक है या फिर हमारा मेंचन हो गा व्यक्ति वाचक संग्या गणनिय थाु gel ऐगाबद संग्या ऐगणनियہ सं थीक Y तो यहाँ पर जो यह mention हुआ है इसके अलावा आपको याद रखना है हमारा उत्पत्ति के अधार पर संग्या के तीन बेद होते हैं एक होता है हमारा rude सब्द जैसे हाथ, घर, पैर, मुँ जिनका वन विच्छेदना हो योगिक के अंदर जैसे पुस्तकालिय, हिमालिय, पाठ साला, पुस्तकपला सालिय, मतलब की दो के कॉम्बिनीशन से बना है तो यह क्या है योगिक, योगरूड की बात करें, मतलब की एक सब्द यूज करने पर कीजित तीसरे का अर्थ दे, जैसे पंकज तो दोनों खंड कर लो, इसके पंक प्लस जै, पंक का मतलब क्या होता है, कीचड, जै का मतलब क्या होता है, हमारा जन्म हुआ, इसका मतलब पंकज का अर्थ क्या हुआ, जिसका कीचड में जन्म हुआ, मतलब की अर्थार्थ कमल तो यह क्या हो जाएगा यह हो जाएगा हमारा योग रूड तो तीन टाइप के भेध होते हैं हमारे विद्पति के आधार पर गणणी है अलग से याद रखना संग्या कभी-कभी पूछले जाता है संग्या के भेध में कि प्राणी वाचक क्या है तो ये भी simple है इसको अलग से यहाँ पर mention करना जरूरी नहीं है जिसे प्राणी वाचक का मतलब क्या simple है लड़का, घोड़ा, पक्षी, आधी क्या है इनके अंदर जीवन है तो ये प्राणी वाचक है जैसे पेड, इंट, दीवार इनके अंदर जीवन नहीं है इसका मतलब ये एप्राणी वाचक है तो simple तरीके से याद रखना आए तो ठीक है लेकिन mainly जो हमें इसके अंदर डिस्कस करेंगे वो करेंगे अर्थ के आधार पर तो यदि बात करें कामता प्रशाद गुरू की के भेद तो कौन-कौन से होंगे पहला बात करें तो व्यक्ति वाचक वैसे तो हम डिटेल में देखेंगे नेक्स लेक्चर में इसे लेकिन अभी जश्ट ओवर्यू देख लेते हैं जैसे व्यक्ति वाचक का मतलब क्या है व्यक्ति वाचक संगया किसी विशेस व्यक्ति य जीलो के नाम, समुन्दर के नाम, पहाडों के नाम, गाउं के नाम, नगरों के नाम, ठीक है, महादेसों के नाम, देसों के नाम, ये सब क्या है, व्यक्ति वाचक संग्या है, उसके अरावा, यदि हम बात करें, तो जाती वाचक, तो जाती वाचक संग्या किसे कहेंगे, ठी पुरी जाती का बोध गरा रहे है उसके बाद आता है हमारा भावाचक संघया का मतलब क्या हुआ भावाचक संघया व्यक्ति या पधार्थ के धर्म या फिर गुण का बोध कराथीय जैसे अच्छाई, चोड़ाई, मिठाई या लंबाई ये सब क्या है वीरता ये है भाववाचक जैसे कोई गुण बताती है जैसे चतुराई और सौंधरी है क्या है हमारे गुण है जैसे भाव की बात करें तो मित्रता और सतुरता क्या है हमारे भाव है अवस्ता की बात करें तो जवानी बच्पन बुड़ापा क्य आवस्ताइं यह सभी भाववाचक है ठीक है उसके बाद यह हो गए हमारे मुक्यते और मूलते तीन भेद अब देखते हैं हमारे जो दो भेद और रहें कुल भेद के अंदर आते हैं वह द्रववाचक तो द्रव वाचक संग्या किसे कहेंगे वो हम देखेंगे detail में next वीडियो में लेकिन just over view देख लेते हैं जैसे द्रव वाचक संग्या में किसी धातू या द्रव का बोध होता है जैसे घी, चांदी, पानी, पी, तल, सोना ये सब क्या हैं द्रव हैं मतलब कि इसके पूर्ण और अंस के नाम में कोई अंतर नहीं होता है जैसे एक बूंद घी बोलेंगे वो भी घी है एक किलो घी बोलेंगे वो भी घी है ठीक है इसका अंदलब क्या हुआ ये क्या हो जायागा द्रव वाचक संग्या उसके बाद बात करें हम समू वाचक संग्या की तो समू वाचक स तो यह पांच ओंधे नेक्स वीडियो के अंदर आई होप आपको यह वीडियो पसंद आया होगा थैंक यू फो वाचिंग मिलते हैं नेक्स वीडियो में कि अगर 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 कि अगर